नमस्कार, सचिन योगा में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये मैं वीडियो सभी माताओं, बहनों, भाइयों सभी के लिए लेकर आया हूं जिनको पाइल्स ऑफ पाइल की समस्या बहुत ज्यादा रहती है। जी हाँ, बवासीर के मसे। देखिए, बवासीर जो है एक बहुत भयंकर बीमारी के रूप में समाज में फैलती जा रही है। इसमें क्या होता है, इसमें जो आप स्टूल पास आउट करते हैं वो बहुत ड्राई और हार्ड हो जाता है। जब वो पास आउट आप करते हैं तब आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो फ्रिक्शन से फूल जाती हैं और मोटी हो जाती हैं और लटक जाती हैं, जिसे बवासीर के मसे बोला जाता है, पाइल्स ऑफ पाइल्स। ये बहुत ही दर्दनाक और भयंकर बीमारी है जो बहुत सारी समाज में फैलती जा रही है। इसके बहुत सारे रीजन हैं। देखिए, अगर किसी को ओबेसिटी है, मोटापा है, तब ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर कोई तीखा बाहर का बहुत ज्यादा जंक फूड खाते हैं, उनका डेली रूटीन ठीक नहीं है, तब आती है। कब्ज जो है इसका रीजन रहती है। या कई ऐसे पेशेंट आते हैं जिनका खड़ा रहने का काम बहुत ज्यादा रहता है, तो उनमें बवासीर के मसे की समस्या देखने को मिल जाती है। देखिए, अगर आपको ये समस्या है या आपके आसपास किसी को ये समस्या है तो आपने क्या करना है, आप खट्टा सेब ले लें जिसमें खटास हो, इसका रस निकाल लें, जूस निकालने के बाद इससे तीन से चार बार जो बवासीर के मसे हैं उसको धोएं। धोने के बाद छोड़ दीजिए। बवासीर के जो मसे हैं वो बिल्कुल ड्राई होंगे और ड्राई होकर सूख कर झड़ जाएंगे, दोबारा बिल्कुल नहीं होंगे। ये बहुत ही फायदेमंद फार्मूला है पाइल्स ऑफ पाइल्स को जड़ से खत्म करने के लिए। आप मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो पाइल्स ऑफ पाइल्स की समस्या से बहुत ज्यादा परेशानी का सामना कर रहे हैं उनको फायदा मिल सके। मेरा अभियान यही है, प्रयास यही है कि आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।